जय मां इंद्राक्षी। indrakshi dham में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन लोगों की मैरिज एनिवर्सरी है, जिन लोगों का आज के दिन जन्म दिवस है, उन सबको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए अब हम बात कर लेते हैं आज के पंचांग की। 6 जुलाई 2019, दिन शनिवार, आषाढ़ माह संवत 2076, तिथि चतुर्थी, नक्षत्र मघा। राहु काल आज रहेगा सुबह 9 बजे से लेकर के साढ़े दस बजे तक। दिशाशूल आज का है दर्शकों पूर्व दिशा की तरफ, यानी कि पूर्व दिशा की तरफ यदि आप यात्रा करते हैं ईस्ट दिशा की तरफ तो थोड़ा सा ध्यान से, या फिर उसके लिए सबसे बेहतर रहेगा कि आप गायत्री मंत्र पढ़ते हुए घर से बाहर निकलें तो आपको इसका लाभ ज़्यादा मिलेगा, या हनुमान चालीसा, बजरंग बाण पढ़ के निकलेंगे तो आपके लिए ज़्यादा लाभान्वित स्थिति रहेगी। अब दर्शकों हम अपने नए साधकों के और नए दर्शकों से कुछ हम बात कर लेते हैं। हमारे नए साधक, हमारे नए दर्शक समझ नहीं पाते हैं कि रोज़ हम कैसे इस कार्यक्रम से जुड़ें। तो देखिएगा, जो हमारे 1008 मोती हैं, जिन्होंने बहुत मोतियों ने, आप मोती मतलब हमारे साधक हैं, जिन साधकों ने संकल्प लिया है कि हम अपने पूरा प्रयास करेंगे, हम 108 इस कार्यक्रम से एक चैन बनाएंगे, 108 लोगों को जोड़ेंगे, तो सभी का मैं धन्यवाद अदा करता हूँ। ऐसे बहुत लोगों ने संकल्प ले लिए हैं, हमें मालूम है। दूसरी बात, बाद में जिन जिन लोगों ने विशेष तौर से संकल्प लिए हैं उनके लिए एक सूचना है। जो व्यक्ति इस संस्थान से दीक्षा ले या ना ले वो बाद की बात है, लेकिन धर्म के नाते, हिंदू सनातन धर्म के नाते जो व्यक्ति 108 व्यक्तियों को जोड़ता है कहीं ना कहीं बहुत बड़े पुण्य का भागी बनेगा। हम चाहते हैं, हमने एक बात कही थी, जो लोग संस्थान से दीक्षा लेना चाहते हैं वो संस्थान से जुड़ जाएं, वो अपना नाम, फ़ोन नंबर और आप कहाँ से बोल रहे हैं ये चीज़ हमें नोट करा दें। हमने कहा था, हज़ारों लोगों ने अपने फ़ोन नंबर, नाम नोट कराए। इसी कार्यक्रम को भी चलते चलते करीब करीब महीने के आसपास होने वाला है। थोड़ा सा दिन और रुक जाइए, अच्छा समय आ रहा है, सावन आने वाला है, उसमें हम पूरा डिक्लेयर कर देंगे कि कैसे हम दीक्षा देंगे, कैसे दीक्षा समारोह रहेगा।
जो संस्थान से पुराने दीक्षित लोग हैं, कुछ लोगों के फ़ोन नंबर्स नहीं हैं, तो मैं सबसे चाहता हूं कि जो हमारे पुराने संस्थान से दीक्षित हैं वो सभी अपना फ़ोन नंबर, नाम ज़रूर हमारे संस्थान में सुबह 10 से शाम 6 के बीच में लिखवा दें। अब तीसरी कैटेगरी, एक कैटेगरी जो पुराने दीक्षित हैं वो अपना नाम लिखवाएं, जो नई दीक्षा लेने चाहते हैं वो अपना नाम लिखना लिखवाना चाहें, और जो इस संस्थान के लिए कुछ मूर्धन्य वर्क करना पड़ चाहते हैं, कुछ मूर्धन्य व्यक्ति हैं, कुछ भगवान से लोगों को जोड़ना चाहते हैं, 1008 लोग, तो आप ऐसे व्यक्तियों का भी हम स्वागत, बहुत बहुत स्वागत करते हैं। ऐसे व्यक्ति भी हमारे संस्थान में अपना नाम ज़रूर लिखवाएं। क्यों? ताकि भगवान आपको हिम्मत दे, ईश्वर आपको ताकत दे। आप इस कार्यक्रम से इतने लोगों को जोड़ रहे हैं, आपके जीवन के विघ्न ईश्वर की कृपा से दूर होते रहें। तो आप हमारे संस्थान में कैसे लिखवाएंगे? आप लिखवाएं कि साहब मेरा नाम लिख लीजिएगा, मेरा नाम मैं ये बोल रही हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ, ये मेरा नाम है, मैं यहाँ रहता हूँ, ये मेरा फ़ोन नंबर है, मैंने संकल्प लिया है कि मैं 108 लोगों को इस कार्यक्रम से जोड़ूंगा। यानी कि संकल्प लेने वाले लोग अपना नाम भी लिखवा दें, तो हमारे संस्थान में जो संकल्प लेने वाले लोग हैं उनका अलग से नाम लिख लिया जाएगा कि इन्होंने 108 लोगों के लिए संकल्प लिया है। और जब आपका संकल्प पूर्ण हो जाए तो हमें अवगत ज़रूर कराइएगा, ठीक है। और अब आइए अपने इस कार्यक्रम की एक चीज़ और आपको बताएं। इस कार्यक्रम में जब आप पूजा में बैठते हैं, साधना में बैठते हैं, तो एक विशेष प्रकार का जल तैयार होता है। ये जल आपके बहुत काम आएगा। इस जल को डेली यूज़ कर लिया करें, डेली छींटे मार लिया करें। बहुत लोगों ने कहा जो जल बच जाता है उसे आप किसी गमले में, पेड़ पौधों में डाल सकते हैं। झूठा जल नहीं डालना है, पीने के लिए थोड़ा सा अलग से निकाल लिया करें। आइए अब आज के हम मुख्य टाइटल की बात करते हैं। हमसे पूछा गया कि शर्मा जी, हमारे घर में कई बार कुछ मूर्तियां खंडित हो जाती हैं, कुछ धार्मिक पुस्तकें भी खंडित हो जाती हैं, चूहा कुतर लेता है, दीमक लग जाती है या फट जाती हैं, तो हम उन सब का क्या करें? आपके घर में छोटी मेटल की मूर्ति हो या किसी चीज़ की हो, खंडित हो जाए तो khandit murti अक्सर मैंने देखा है कि लोग पीपल के नीचे रखाते हैं, और कहीं-कहीं तो मुझे कहना नहीं चाहिए कि लोग डस्टबिन में ही उसको डाल देते हैं। ये पाप ना करें। जिस प्रतिमा को आपके दादा, आपकी दादी, आपके परदादा, आपके पापा या आप स्वयं इतने लंबे समय से पूज रहे हैं, और मूर्ति का यदि कोई हाथ खंडित या नाक खंडित या कान खंडित हो जाता है, आप उसे ऐसे पीपल के नीचे लावारिस छोड़ाते हैं, ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है।
हमारे घर में हमारा भी हाथ टूट सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो क्या हम उनको छोड़ाते हैं, रिपेयर करते हैं और बल्कि देखभाल अच्छे से करते हैं, करते हैं ना। और भगवान का जरा सा कुछ खंडित होता है, हाहाकार मच जाता है, जहाँ जी करा वहाँ उसको रखाते हैं। ऐसा कदापि नहीं करना। इस कार्यक्रम को देखने वाले लोग ऐसा कदापि ना करें, कलेजे पे हाथ रखें, ऐसा करेंगे तो पाप के भागी बनेंगे आप। शर्मा जी फिर क्या करें, बताते हैं। अगर कोई मूर्ति बड़ी हो, छोटी हो, कैसी भी हो, खंडित हो जाए, अदब के साथ उसको लाल कपड़े में लपेट लें, अदब के साथ, लाल थैली में, लाल कपड़ा में, उसको बाजार से लेके आइए साहब कपड़ा, भगवान ने बहुत दिया है, पहनने के लिए भी तो हम नया नया खरीदते हैं, बढ़िया से बढ़िया खरीदते हैं, आप सस्ता से ले आइए क्योंकि लपेटना है, आधा मीटर कपड़ा नहीं लगेगा, बीस पच्चीस रुपया तीस रुपया लग जाएगा आपका। थोड़ा सा कपड़ा ले आए, उसको लाल कपड़े में लपेट करके मोली का धागा अच्छे से बांध दें, ठीक है, और उसको एक तरफ अपने घर में किसी पॉलोथीन में एक तरफ रख दें। जब भी आपके घर का कोई व्यक्ति, ऐसे ही पुस्तक के लिए करें, जब भी आपके घर का कोई व्यक्ति ऐसी कोई धार्मिक पुस्तक हो, गीता हो या कोई हो, वो फट जाती है या दीमक लग जाती है, तो आप ऐसा ही करें। दूसरी बात, अच्छे से कपड़े में रैप करें और उस पुस्तक को और उस मूर्ति को आपके घर से कोई भी किसी विशेष नदी पर जा रहा है, है ना, बड़ी किसी नहर पर जा रहा है, तो वहाँ उसको डलवाएं। हमेशा ध्यान रखें, दशहरा, दीपावली, ग्रहण काल, किसी बड़े योग में ये मूर्तियाँ विसर्जित ना की जाएं। आपके घर वाले आम दिनों में कभी सोमवार है, रविवार है, मंगलवार है, बुधवार है, उसे हम कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा ध्यान रखें। लक्ष्मी जी की कोई भी खंडित प्रतिमा आप विसर्जित करते हैं तो शुक्रवार के दिन नहीं करना है। विष्णु जी की, कृष्ण जी की कोई प्रतिमा करते हैं तो बृहस्पतिवार नहीं करना है। शिव जी की कोई प्रतिमा करते हैं तो सोमवार नहीं करना है। हनुमान जी की कोई मूर्ति विसर्जित करते हैं तो मंगलवार नहीं करना है, ठीक है। मतलब घर की मूर्तियाँ जो छोटी आपकी मूर्तियाँ होती हैं, आप जैसे हनुमान जी की मूर्ति विसर्जित कर सोमवार कर दीजिए, है ना, शंकर जी की करनी है किसी और दिन कर दीजिए, भाई ज़रूरी नहीं है आपके घर का आदमी सोमवार के दिन जा रहा हो, ठीक है। तो ये हमेशा इस बात को दिमाग में बिठा लें और अदब के साथ। और सबसे बढ़िया तो है आप गंगा जी ज़रूर जाते हैं। गंगा भारत से गोमुख से प्रारंभ होकर के कलकत्ता तक पहुंचती हैं और कलकत्ता से फिर महासागर में विलीन हो जाती हैं। तो आप कहीं भी ऐसी बड़ी महासागर पे हैं या ऐसी कहीं स्थान पे जा रहे हैं तो आप वहाँ ले जाइए। अब आप घर का सामान भी तो ले जाते हैं, आप तीर्थ के लिए जाते हैं तो आप तीर्थ के लिए जब जाते हैं या किसी सैर सपाटे के लिए जाते हैं, ये कपड़ा भी रख लीजिए, ये सामान भी रख लीजिएगा, चिंटू मिंटू का ये सामान रख लीजिएगा, सारा सामान भी तो रखते हैं ना। अरे भगवान क्या कहते हैं, वो पुस्तक क्या कहती है, कहीं एक थोड़ी सी जगह में उसको भी रख लीजिएगा। अदब के साथ। हमें अपना अदब कराना आता है तो हमें अपने भगवान का अदब और अपने इष्ट का अदब भी हमें करना आना चाहिए। मैं देखता हूँ अक्सर पीपल के नीचे लोग रखाते हैं, ये गलत तरीका है, ऐसा आपको नहीं करना है। बाकी देखिएगा, मेरा फ़र्ज़ है आपको समझाना, बाकी एज you like. और एक बड़ा संदेश, जिन साधकों के घर में कोई प्राचीन साहित्य है, ये मैंने पिछले साल भी बात कही थी, उससे पहले भी कही थी, और ऐसे बहुत साहित्य हमें प्राप्त हुआ। जिन लोगों के घर में कोई प्राचीन साहित्य है, किसी भी प्रकार की कोई धर्म से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई पुस्तक ग्रंथ आपके पास है और आपके दादा या दादी या कोई भी उसको पढ़ते थे और आपको लगता है अब आप उसको टच नहीं करते, आपका कोई लेना देना नहीं है, बस आपको लगता है कि हम इनको कहाँ रखें, कैसे संगवाएं, तो साहब आप हमारे संस्थान में उन्हें भेज सकते हैं, हमारी वो लाइब्रेरी की शोभा बन जाएंगे। तो आपके पास या आपके किसी नियर डियर के पास आपकी किसी जानकारी में कोई भी ऐसा धार्मिक साहित्य है, कोरियर का खर्चा भी हम आपको दे देंगे जब कोरियर वाला लेकर के आएगा। तो ऐसा धर्म साहित्य आप हमारे संस्थान में हमको भेज सकते हैं। पिछले साल एक बहन जी ने बड़ी दुर्लभ एक पुस्तक हमें इंदौर से भेजी थी और उसमें हालांकि पुस्तक तो काफ़ी जीर्ण जीर्ण अवस्था में थी, लेकिन कुछ सावर मंत्र उसमें बड़े काम के थे। हमने समाज हित के लिए वो सावर मंत्र बताए। अब ऐसा हमने क्यों कहा, ऐसा हमने क्यों कहा? अगर आप उसे रद्दी में बेचते हैं, कितने का बेच लेंगे आप? सौ दो सौ रुपया का, है ना। और धर्म की चीज़ है, रद्दी में नहीं जानी चाहिए। भारत का धर्म लुप्त होता गया, बहुत सारी चीज़ें लुप्त होती जा रही हैं, तो कोई भी चीज़ लुप्त ना हो। आपके घर की कोई भी संग, संग्रहित ऐसी कोई धार्मिक पुस्तक, धार्मिक ग्रंथ जो आपके लिए उपेक्षा में है या आप उसको नहीं पढ़ पा रहे हैं या बिल्कुल एक तरफ रखा है, तो आप खराब ना हो जाए उससे पहले आप indrakshi dham में हमारे संस्थान में उसको ज़रूर भेजिएगा। ठीक है, आज का संदेश बस इतना ही था। अब आइए हमारे सभी दर्शकों से हम प्रार्थना करते हैं, जल सामने रखें और आज की ध्यान साधना में विलीन हो जाए। जुड़ें आज की ध्यान साधना में भगवान हनुमान जी से। ओम वीर बजरंगाय नमः।
ओम वीर बजरंगाय नमः। बाल समय रवि भक्ष लियो, तब तीन ही लोक भयो अंधियारो, ताहि सुत्रास भयो जग को। यह संकट काहु सुजात नटारो, देवन आनी करी विनीति, तब छाड़ी दियो रवि कष्ट निवारो। को नहीं जानत है जग में प्रभु संकट मोचन नाम तिहारो। बाली की त्रास कपीस बसई गिरी जात महाप्रभु पंथ निहारो। चौकी महामुनि शाप दियो तब चाहिए कौन विचार विचारो। के दिज रूप लिवाए महाप्रभु सो तुम दास के शोक निवारो। अंगद के संग लेन गए सिय खोज कपीस ये बैन उचारो। जीवित ना बचियो हम सोजू बिना सुधि लाए यहाँ पगुधारो। हारी तके तब सिंधु तब सब लाए सिया सुधि प्राण उबारो। रावण त्रास दई सिय को सब राक्षसी सो कहीं शोक निवारो। ताही समय हनुमान महाप्रभु जाय महारजनी चर मारो। चाह सिय शोक सुआगी सु दई प्रभु मुद्रिका शोक निवारो। बान लगियो और लक्ष्मण के तब पान त्रय सु रावण मारो। लह गए व्रेद सुषेन समेत तबे गिरि दोन सुवीर उपारो। आनी सजीवन हाथ दई तब लक्ष्मण के तुम प्राण उबारो। रावण युद्ध अजान कियो तब नाग की फांस सबई सिर डारो। श्री रघुनाथ समेत सबई दल मोह भयो संकट भारो। आनी खगेश तभी हनुमान जू बंधन काटी सुत्रास निवारो। बंधु समेत जब अहि रावण लय रघुनाथ पताल सिधारो। देवही पूजई भली विधि सो मंत्री देव सभी बलि मंत्र विचारो। जाय सहाय भयो तभी अहि रावण सैन्य समेत संगारो। काज किए बड़ देवन के तुम वीर महाप्रभु देखी विचारो। कौन सो संकट मोर गरीब को जो तुम सो नहीं जाते है टारो। बेगी हरो हनुमान महाप्रभु जो कुछ संकट होए हमारो। को नहीं जानत है जग में प्रभु संकट मोचन नाम तिहारो। लाल दे लाली लसई अर्धरी लाल लंगूर वज्र देह दावा दलन जय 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 कपि। अभी आपने हनुमान जी का ध्यान किया। अब आइए मेरे दर्शकों, आप कवच बना लें। आइए सामान्य होते हुए नेत्र खोलें, ओम बोलते हुए। आज की ध्यान साधना में आप प्रभु से जुड़े, परमात्मा से जुड़े, भगवान आपको बहुत दे, ईश्वर आपकी झोलियां भर के रखे और आपका जीवन पर्यंत बहुत अच्छे से आपका जीवन व्यतीत हो, ऐसी हम उस परमात्मा से आपके लिए शुभेच्छा करते हैं, शुभकामनाएं आपके लिए करते हैं। दर्शकों, जुड़े रहिए indrakshi dham से, जुड़े रहिए उस भवानी से, जुड़े रहिए उस भगवती से।
आपको खाली नहीं जाने देगी। आपकी झोलियाँ ये भगवती ज़रूर भरेंगी। और पुनः अपनी बात को कह देते हैं, जिन्होंने चैनल अब तक सब्सक्राइब ना किया हो वो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जो 1008 मोती हमारे बनने जा रहे हैं उन हम सबका स्वागत करते हैं। जो संस्थान से दीक्षा लेना चाहते हैं ऐसे व्यक्ति भी अपना नाम नंबर हमारे संस्थान में सुबह 10 से साढ़े छः के बीच में रजिस्टर्ड करा सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।